इस वक्त की बड़ी खबर है REWA से, जहां जनपद सीईओ के ऊपर हमला करने वाले भाजपा के तीन पदाधिकारियों को पद से हटा दिया गया है। आरोपी बनाए गए भाजपा मंडल अध्यक्ष बनकुइया मनीष शुक्ला उर्फ सिद्धू, विवेक गौतम मीडिया प्रभारी SEMARIYA और भाजपा नेता विनय शुक्ला पर निष्कासन की कार्यवाही की गई है। आपको बता दें कि सिरमौर जनपद पंचायत के मुख्य कार्यपालन अधिकारी एस के मिश्रा के ऊपर जानलेवा हमला कराया गया था। हमले में पुलिस ने तीनों आरोपियों की पहचान कर ली है। एक भाजपा का मंडल अध्यक्ष, दूसरा मीडिया प्रभारी और तीसरा भाजपा कार्यकर्ता है। जनपद सीईओ ने पुलिस को इनके नाम बताए थे, जिसके बाद भाजपा मंडल अध्यक्ष समेत 20 लोगों के खिलाफ केस दर्ज किया गया है। बताया जाता है कि मामले में भाजपा प्रदेश संगठन ने सख्ती दिखाते हुए आरोपी पदाधिकारियों को पद से हटा दिया है। साथ ही विधायक को भी भोपाल तलब किया गया है। वहीं घायल जनपद सीईओ अस्पताल में भर्ती हैं। गौरतलब है कि विवेक गौतम का फर्जी पेमेंट करने का विधायक KP TRIPATHI सीईओ पर दबाव बना रहे थे, जबकि विनय शुक्ला इसका मुख्य मास्टरमाइंड बताया जाता है। आपको बता दें कि ऑडियो में जिस संदीप द्विवेदी का नाम लिया जा रहा है वह पंचायत सेक्रेटरी है और इसके खिलाफ एक दर्जन से अधिक गंभीर अपराध थानों में दर्ज हैं, जिसे हटाने के चलते विधायक आक्रोशित थे और भला बुरा कहा था। जनपद सीईओ एस के मिश्रा के साथ हुई मारपीट की घटना के बाद भाजपा प्रदेश संगठन ने सख्ती दिखाई है और बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा ने SEMARIYA विधायक KP TRIPATHI को भी जमकर फटकार लगाई है। वहीं दूसरी तरफ सीईओ संगठन ने भी आरोपियों के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है और आरोपियों की शीघ्र गिरफ्तारी की मांग की है। पूरे जिले के सभी जनपद पंचायतों में कलमबंद हड़ताल शुरू है, जिसके चलते प्रशासन अब सकते में है।